Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 24। Mohan's income is rupees 15,500 per month. He saves 11% of his income. If his income increases by 10%, then he reduces his saving by 1%. How much does he save now? तो ध्यान दीजिएगा, मोहन का जो इनकम है वो 15,500 पर मंथ है। अब वो इतने इनकम में से 11% सेव करता है, ठीक है। यहाँ पर एक कंडीशन दे दिया है इसके बाद कि यदि उसका इनकम इंक्रीज होता है 10% से, तब उसकी जो सेविंग है वो भी रिड्यूस हो जाती है 1% से। मीन्स पहले जो सेव कर रहा था वो 11% कर रहा था, अब सेव करेगा 1 लेस, मीन्स 10% करेगा, ठीक है। 10% से यदि इंक्रीज होता है इसकी इनकम, तो पहले जो 11% कर रहा था सेविंग, अब वो करेगा 10% से, क्योंकि 1% लेस कर देगा saving. How much does he save now, तो अब कितना वो सेव करता है। तो पहले केस वन में सॉल्व करते हैं। केस वन मीन्स जो पहले जब इंक्रीज नहीं हुआ था उसका इनकम, तब वो कितना सेव कर रहा था, ये पहले हम फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। केस वन, तो उसका टोटल जो इनकम था वो लिख लेते हैं पहले। इनकम है उसका fifteen thousand and five hundred rupees, okay. So saving निकाल लेते हैं। सेविंग कितना करता था, तो पहले सेविंग करता था 15,500 का हम निकालेंगे 11%, इजंट दैट। हम इसका यदि 11% निकाल लेंगे तो हमारा निकल जाएगा कितना सेविंग करता है। तो यहाँ पर आ जाएगा 15,500 मल्टीप्लाइड बाई 11 अपान 100, ठीक है। दो जीरो कैंसिल हो गए, दो जीरो कैंसिल यहाँ भी हो गए। मल्टीप्लाई कर दीजिए, मल्टीप्लाई करेंगे मिलेगा आपको eleven five fifty five, five carry over, eleven five fifty five, sixty का zero, six carry over and eleven one जा one and seventeen. So one seven zero five rupees, one thousand seven hundred five rupees इतना जो है सेविंग करता है शुरू में। अब जो है 10% इंक्रीज होने के बाद देखते हैं तो केस सेकेंड, तो इंक्रीज्ड इनकम यहाँ निकाल लेते हैं हम। इंक्रीज्ड इनकम, इंक्रीज्ड इनकम जो हो जाएगा वो हो जाएगा 10% इंक्रीज। तो 15,500 पहले था, अब जो है 10% से इंक्रीज कर लेते हैं, तो अब ये हो जाएगा 15,500 मल्टीप्लाइड बाई 10%, ठीक है। देखिए 10% इंक्रीज करने का मतलब क्या होता है, इसी में इसी का जो है आप 10% निकाल लोगे यहाँ पर मल्टीप्लाई करके और इसी में ऐड कर दोगे, तो हम कहते हैं उसको कि 10% इंक्रीज हो गया है, ठीक है। होप कि आप जानते होंगे ये मेथड। यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल हो गया, ये जीरो यहाँ से कैंसिल हो गया, इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ से zero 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 and five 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 का फाइव ही रहेगा यहाँ पर। अब देखिए ये वाला फाइव इस फाइव में ऐड होगा तो फाइव फाइव टेन हो जाएगा, टेन का जीरो हो जाएगा, वन कैरी ओवर एंड ये वन जो है वन ऐड होगा, ये वन इस फाइव में, तो सिक्स हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा और one carry over seven and one, ये वन तो ऐसे ही रह जाएगा। तो one thousand sorry seventeen thousand fifty, मतलब सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी हो गया। अब ये टेन परसेंट इंक्रीज होकर के अब निकालेंगे कि अब इसमें यहाँ पर सेविंग कितना कर रहा है। तो saving in the second case means increase होने के बाद, तो हम यहाँ पर दिया हुआ है हमारा कि वन परसेंट से रिड्यूस कर दे रहा है सेविंग ना, तो पहले टेन परसेंट कर रहा, इलेवन परसेंट कर रहा था सेविंग, अब करेगा यहाँ पर टेन परसेंट। तो इसका हम निकालेंगे ten percent, means ten percent of what, इतना इंक्रीज इनकम का, इसका हम निकालेंगे टेन परसेंट, यही सेविंग कर रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा ten upon hundred multiplied by one seven zero five zero. यहाँ से देखिए जीरो जीरो कैंसिल हो गया और ये जीरो इससे कैंसिल हो गया, जो बचा है वो केवल ऊपर का नंबर ही बचा है, means one seven zero five. और आप देख रहे हैं कि ये जो इनिशियली जो आया था सेविंग शुरू शुरू में वो one thousand seven hundred five ही है और अभी भी वही है। मीन्स यहाँ पर जो पूछा है कि how much does he save now, तो now he saves the same amount as before. तो ये आपका आंसर शायद एग्जैक्टली वही दिया हुआ है कि same as before, so he saves one thousand seven hundred five rupees as before. ठीक है, ये आपका आंसर है। होप कि आपको समझ में आ चुका होगा कैसे करना है इसको। Thank you so much for watching, लेकिन एक कमेंट जरूर करिएगा, ओके। और यदि आपको अच्छा लगा तो बिल्कुल लाइक कर सकते हैं, ओके। Thanks again, bye.